Hey everyone, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ step by step engagement makeup look. अगर आप बिगनर्स हैं, आपको मेकअप बिल्कुल भी नहीं आता है, तो इस स्टेप को आप ज़रूर फॉलो करके प्रैक्टिस करिएगा एक से दो बार, तो आपको ये मेकअप लुक बिल्कुल क्रिएट करना आ जाएगा। अगर आपके घर में खुद की शादी है या किसी की शादी है घर पे, या फिर फ्रेंड्स की शादी है तो, या उनकी एंगेजमेंट है, तो आप ये मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हो आराम से, खुद से ही, पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसे ज़रूर फॉलो करना। Then आपको सबसे पहले अपने फेस को बहुत अच्छे से क्लीन करना है। क्लींजिंग मिल्क के से करें या फेस वॉश बहुत अच्छे से करना है। साथ में आपको नेक को भी बहुत अच्छे से वाइप अप कर लेना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर टोनर यूज़ करना है। टोनर में good vibes vitamin C toner use कर रही हूँ। आप कोई भी टोनर यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास टोनर नहीं है तो रोज़ वाटर भी हो तो आप अप्लाई कर लें। दो मिनट के लिए लगा कर इसे एब्जॉर्ब होने दें। Then उसके बाद अप्लाई करना है मॉइस्चराइज़र। यहाँ मैं लैक्मे का लैक्मे का जो मॉइस्चराइज़र लूमी क्रीम है वो यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मैं Engagement Makeup लुक कर रही हूँ। ये एक स्टॉप क्रीम की तरह है और ये बहुत मॉइस्चराइजिंग भी है और एक डुई फिनिश लुक देता है और एक हाईलाइट हाईलाइटिंग प्रोवाइड करता है। तो अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप निविया सॉफ्ट मॉइस्चराइज़र या आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग कोई भी मॉइस्चराइज़र ज़रूर अप्लाई करें। अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप सेटाफिल का मॉइस्चराइज़र यूज़ करें, बट आप मॉइस्चराइज़र स्किप ना करें, आप ज़रूर लगाएं। अगर आपके पास सीरम है तो आप सीरम भी लगा सकते हो मॉइस्चराइज़र के बाद या मॉइस्चराइज़र से पहले, बट यहाँ पर मैं सीरम नहीं यूज़ कर रही हूँ। Then उसके बाद आपको अप्लाई करना है प्राइमर। तो प्राइमर यहाँ पर मैं Blue Haven का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। प्राइमर ज़रूर लगाइएगा ताकि आपका जो भी हैवी फाउंडेशन मेकअप होंगे वो उसको ना केके नहीं होने देगा और एब्जॉर्ब नहीं होने देगा, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगी और ओपन पोर्स जो होते हैं वो क्लोज हो जाएंगे, मिनिमाइज़ हो जाएंगे और काफ़ी फ्लॉलेस बेस आपका नज़र आएगा। और मॉइस्चराइजिंग को भी स्किप ना करें, आपका स्किन के लिए बहुत ज़रूरी है। साथ में आप गर्दन में भी ज़रूर करें। यहाँ पर मैं Maybelline Fit Me का फाउंडेशन ली हूँ। बैक हैंड में मैंने उसे लिया, लेकर उसको अच्छे से फिंगर से उसे वार्म किया। उसके बाद डायरेक्ट मैं यहाँ ब्यूटी ब्लेंडर से अप्लाई कर रही हूँ। मैं यहाँ फुल कवरेज देने वाली हूँ क्योंकि ये एक Engagement Makeup लुक है, तो मैं फुल कवरेज देने वाली हूँ और डायरेक्ट मैं ब्यूटी ब्लेंडर से ही लगा रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा स्टेप है, ज़रूर फॉलो करिएगा। अगर आपके पास कोई भी फाउंडेशन है आप उसे ले लें, बट अपने स्किन के अकॉर्डिंग लें। मेरे यहाँ पर जो Maybelline Fit Me का फाउंडेशन है, शेड है मेरे स्किन का वन टू ज़ीरो। अगर आपके स्किन की जो भी कलर है, शेड है, आप उस हिसाब से फाउंडेशन को लें। एक साइड अगर लेट मतलब एक साइड लाइट लेते हो तो भी चलेगा, क्योंकि वो जब ऑक्सीडाइज होकर आपके स्किन के अकॉर्डिंग आ जाएगा। तो आपको ब्यूटी ब्लेंडर से बहुत अच्छे से थोड़ी सी इंतज़ार कर कर और पेशेंस के साथ आप अप्लाई करें।
और अंडर आइज एरिया में आपको ज़्यादा फाउंडेशन अप्लाई नहीं करना है। आपके ब्रश में या ब्यूटी ब्लेंडर में जो एक्स्ट्रा जो बच जाते हैं फाउंडेशन, उससे आप कवर अप कर लीजिएगा। आप एक्स्ट्रा कोई लेयर मत अप्लाई करिएगा अंडर आइज एरिया में। तो यहाँ ब्यूटी ब्लेंडर पानी में अच्छे से वेट करके आपको इस्तेमाल करना है। ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर इस्तेमाल नहीं करना है, बहुत ज़्यादा गीला ब्यूटी ब्लेंडर भी इस्तेमाल नहीं करना है। एक्सेस वाटर को अच्छे से निकाल कर और वेट जो ब्यूटी ब्लेंडर था उसको इस्तेमाल करना है। गर्दन में भी आप अच्छे से लगा रही हैं, अपने कानों में भी। Then उसके बाद मैं यहाँ पर कंसीलर यूज़ कर रही हूँ मेबलिन फिट मी का ही। इसका शेड है वन टू फाइव। आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग लाइट शेड इस्तेमाल करें। अगर आप फाउंडेशन के बाद आप कंसीलर लगा रहे हो तो लाइट कंसीलर लगाएं एज ए हाईलाइटिंग एरिया में पहले, जैसे like bridge of the nose, forehead और माउथ एरिया में और अंडर आइज एरिया में। अगर आपको बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन है, डार्क सर्कल्स है जो फाउंडेशन के बाद भी हाइड नहीं होते हैं, तो कंसीलर बहुत ज़रूरी है कंसीलिंग। अगर आपका बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन है, पिंपल्स हैं, तो फिर आप कलर करेक्टर का यूज़ करें फाउंडेशन से पहले। मैं यहाँ पर मुझे नीड नहीं है कलर करेक्टर की तो मैं नहीं यूज़ की। अगर आपको नीड है तो आप कलर करेक्टर को ज़रूर यूज़ करना। Then उसके बाद ही आप फाउंडेशन अप्लाई करना, फिर आप कंसीलर को एज ए हाइलाइटर यूज़ करना। तो मैं अपने माउथ एरिया में यूज़ की हूँ और जहाँ पर मुझे लगा कि हाँ मेरी थोड़ी थोड़ी पिगमेंटेशन शो हो रही है और like bridge of the nose, forehead में मैंने हाईलाइटिंग एरिया में लगाया, अंडर आइज एरिया में और आई लीड पर मैं अप्लाई कर रही हूँ। आई लीड पर कभी भी स्किप ना करें। आई लीड पर जब भी आप आई मेकअप करो तो कंसीलर से पहले अपने आई लीड को अच्छे से कंसील कर लें, अच्छे से उसको आप ब्लेंड करें, then उसके बाद ही आप आई मेकअप करें। मैं यहाँ पर थोड़े से अपने गर्दन में भी लगा रही हूँ एज ए हाईलाइट के लिए, ताकि मेरा ओवरऑल फेस और गर्दन एक जैसा लगे। Then उसके बाद आपको ब्यूटी ब्लेंडर से सेम ब्लेंड करना है और आपको ब्लेंड करने का जो तरीका मैंने हमेशा बताया है कि सिर्फ आपको उतने ही दूर में आपको ब्लेंड करना है जितना दूर आपने कंसीलिंग किया है। ओवरऑल आपको पूरा फेस में अप्लाई नहीं करना है, कंसीलर को पूरा फेस पे नहीं फैलाना है, ठीक है। आप बहुत ही पेशेंस के साथ आप कंसीलर को आप मतलब ब्लेंड करें। सेम ब्यूटी ब्लेंडर से आप कंसीलर को ब्लेंड करें, पूरा फेस पे अप्लाई नहीं करें। और कंसीलर जो है लाइट कंसीलर है, आपका बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। फाउंडेशन के बाद स्किप ना करें। अगर आप डायरेक्ट फाउंडेशन के बाद कुछ भी मेकअप लगाते हो तो फिर भी वो आपका उतना फ्लॉलेस बेस नहीं दिखेगा, मतलब वो उतना क्लियर और इवन टोन नहीं दिखता है। अगर इस तरीक़ा से आप अगर कंसीलिंग करते हो फाउंडेशन के बाद एज ए हाईलाइटिंग, तो आपके जो एरिया है वो क्या होता है कि आपका इवन टोन दिखता है। आप देख सकते हो मेरा फेस जो है काफ़ी हद तक डार्क सर्कल्स भी हाइड हो गए हैं, इवन टोन दिख रहा है।
उसके बाद मैं यहाँ पर एल ए गर्ल का डार्क ब्राउन शेड कंसीलर ले रही हूँ। एज ए कंटोरिंग यूज़ कर रही हूँ मैं, अपने लिक्विड कंटोर कंटोर यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि ठंडी का मौसम आ ही चुका है लगभग। तो ठंडियों में अगर अगर आप Engagement Makeup लुक या ब्राइडल मेकअप लुक क्रिएट कर रहे हो तो लिक्विड कंटोरिंग ज़रूर करें। तो लाइक आपको कंटोर जो है आपको पूरा नहीं लगाना है, हेयर लाइन के पास लगाना है, नोज़ एरिया में लगाना है आपको। इस तरीके से बहुत ही हल्का हल्का एक स्ट्रेट लाइन ले लेना है आपको नोज़ में और फोरहेड में जो मैंने आपको अभी दिखाया कि हेयर लाइन के नीचे लगाना है और आपको जॉ लाइन के नीचे लगाना है, ठीक है। सेम आप ब्यूटी ब्लेंडर से, ये लिक्विड कंटोरिंग है तो ब्यूटी ब्लेंडर से आपको ब्लेंड करना है। आपको ब्लेंड कभी नीचे के ओर नहीं करना है, आपको ऊपर के ओर लेके जाना है हेयर लाइन के अंदर अंदर, और इस तरीके से आपको हाफ चिक में करते हुए आपको लेके जाना है, ठीक है। और फिर आपको जो जॉ लाइन है वहाँ पर भी आपको नीचे के ओर ब्लेंड करना है, आप ऊपर के ओर ब्लेंड ना करें। और फोरहेड में भी ब्लेंड करने का तरीका जो है हेयर लाइन के पास पास से ही आपको ब्लेंड करना है, पूरा फोरहेड में नहीं अप्लाई करना है। और नोज़ एरिया में भी आपको बहुत ही सावधानी से इस तरीके से आप डैबिंग मोशन में जो होता है ना, डैबिंग मोशन में आप आ, इसको ब्लेंड करें, पूरा नोज़ में ना फैलाएं। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ब्लेंड होने के बाद ना आपका नोज़ का जो एक स्लिम और साफ दिखता है। Then उसके बाद अगर आप लूज़ पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हो, अगर आप ऑयली स्किन है तो लूज़ पाउडर का इस्तेमाल करें। यह आपके बेस को सेट करने में, लॉन्ग लास्टिंग वाटरप्रूफ बनाने में काफ़ी हेल्प करता है। और जो मैं यहाँ पर अंडर आइज एरिया में इस तरीके से लूज़ पाउडर मैंने लगाया, फिर माउथ एरिया में लगाया। आपको पूरा, अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आपको पूरा फेस में अप्लाई नहीं करना है, बस आप अपने कंसीलिंग एरिया में आपको लूज़ पाउडर का इस्तेमाल करना है। अगर आपकी ऑयली स्किन है, बहुत ज़्यादा ऑयली मतलब आपकी स्किन है, तो आप फिर पूरा फेस में आप अप्लाई कर सकते हो। तो दो मिनट के लिए इस तरीक़ा से बेकिंग होने दें पाउडर को, तब तक आप अपने गर्दन में भी पाउडर से अच्छे से उसे सेट कर लें, क्योंकि आपने गर्दन में भी मेकअप लगाया हुआ होता है तो उसको भी आपको साथ साथ ही सेट करना होता है। उसके बाद आप इस तरीके से रिमूव कर लें पाउडर को। अगर आपके पास ब्रश है तो उससे भी आप हल्का हल्का रिमूव कर लें, आपको रगड़ना नहीं है, आपको बस अच्छे से आपको रिमूव करना है। आई लिड को भी बहुत अच्छे से इस तरीके से डाइविंग मोशन में आपको रिमूव करना है। ये लूज़ पाउडर क्या होता है कि आपके जो क्रीज लाइन बनना नहीं देता है, आपके फाइन लाइन्स को बनने नहीं देता है और काफ़ी स्मूथ और फ्लोलेस बेस आपका दिखता है, लॉन्ग लास्टिंग दिखता है और स्वेट प्रूफ हो जाता है, आपके मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहती है। तो इस तरीके से इस्तेमाल करें। अगर आपके पास कॉम्पैक्ट है तो उसे भी यूज़ कर सकते हो, बट लूज़ पाउडर ज़्यादा बेस्ट होता है, ठीक है, अगर आप हाई कवरेज मेकअप कर रहे हो पार्टी वगैरह के लिए तो, ठीक है।
इस तरीक़े से आपको इस्तेमाल करना है। Then उसके बाद अब मैं यहाँ पर अपनी आई मेकअप कर लूँ तो आई मेकअप बहुत सिंपल करने वाली हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर अपने आईब्रो को डिफाइन कर रही हूँ। स्विस ब्यूटी का मैं यहाँ पर आ, ले रही हूँ आईब्रो किट। ये पाउडर आईब्रो किट है जो कि बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप आईब्रो पेंसिल भी यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पर ब्राउन सेट पिक की हूँ क्योंकि ये एक नेचुरल लुक देता है। Then उसके बाद मैं यहाँ पर आई शेडो हुदा ब्यूटी का यूज़ कर रही हूँ। काफ़ी अफोर्डेबल ये मतलब आई शेडो पैलेट है, बिगनर्स के लिए बहुत अच्छा है। तो मैं यहाँ पर एक ही शेड ली हूँ, एक छोटी सी पेंसिल ब्रश ली हूँ मैंने। आ, उसको मैंने डार्क शेड जो ब्राउन है उसको लेकर मैं इनर कॉर्नर में थोड़ा सा डार्क करने वाली हूँ और क्रीज लाइन को और जो मेरे कंटोरिंग एरिया है आइज़ के उसको मैं बहुत अच्छे से ब्लेंड करूँगी, पूरे आईलिड पे नहीं फैलाऊँगी। और आउटर कॉर्नर को मैंने रखा है डार्क और इनर कॉर्नर को मैंने थोड़ा सा लाइट रखा है पूरा, क्योंकि आउटर कॉर्नर आपके ज़्यादा पफ ऑफ होते हैं तो आप उसे डार्क रखिए और इनर कॉर्नर आप थोड़ा लाइट रखें। तो आपको थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट लेकर इस तरीके से बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है। Then उसके बाद दूसरा शेड मैं ले रही हूँ यहाँ पर गोल्डन एंड वाइट ये कलर है सिमरी। तो उसको मैं एक पेंसिल ब्रश के हेल्प से मैं इनर कॉर्नर से होते हुए हाफ कट क्रीज में मैं लेकर जा रही हूँ और इस तरीके से मैं अपने आईलिड पे लगा रही हूँ। तो आपको पूरा ये जो सिमर सी, सी, ये सिमरी जो होता है ना आई शेडो, तो सॉरी ये सिमरी आई शेडो जो होती है ना आपके आई में I look को एक मतलब ग्लो और डुई लुक देता है। तो मैं यहाँ पर कोई ग्लिटर वगैरह यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा फिर। तो इस तरीके से फिर मैं सेम पेंसिल ब्रश जो मैंने पहले यूज़ किया था उसे अच्छे से स्मज कर रही हूँ, आप देख सकते हो। बस बहुत ही सिंपल सा ये हो गया आपका आईलिड का आई मेकअप, दो सेट में ही हो गया। आप बिगनर्स हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। Then उसी पेंसिल ब्रश के हेल्प से मैं वाटर लाइन एरिया में भी अप्लाई कर रही हूँ सेम डार्क ब्राउन शेड लेकर मैं। और बहुत ही हल्का प्रोडक्ट लेना है आपको, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। और हल्का हल्का प्रोडक्ट लेते हुए आपको इस तरीक़े से अपने वाटर लाइन एरिया में आपको स्मच कर देना है। तो इस तरीके से आप ऊपर के और देखते हुए करोगे तो बहुत इजी आपका ये ब्लेंड हो जाता है और आपका आई मेकअप लुक ना बहुत अच्छी सी दिखती है। Then उसके बाद मैं यहाँ पर लैक्मे का काजल यूज़ कर रही हूँ। अगर आपकी छोटी आँखें हैं तो आप वाइट काजल ज़रूर लगाइएगा, मैं सजेस्ट करूँगी क्योंकि बहुत ब्यूटीफुल लुक देगा आपको। अगर लेकिन मेरी आइज़ जो क्या है ना कि बड़ी है तो मैं यहाँ पर वो बहुत ही लाइट सा काजल लगा रही हूँ, ब्लैक काजल, ताकि मेरी आँखें थोड़ी बोल्ड दिखे I look. तो मेरी आइज़ भी बहुत सेंसिटिव है, तुरंत आँखों में पानी आने लगता है, इसलिए मैं काजल बहुत कम ही यूज़ करती हूँ, अवॉइड करती हूँ मैं। बट मैं आज क्रिएट जो कर रही हूँ Engagement makeup look, तो मैं चाहती हूँ कि थोड़ा काजल भी यूज़ करूँ, तो मैं यहाँ पर काजल यूज़ कर रही हूँ। अगर अगर आपकी आंखें छोटी हैं तो फिर वाइट काजल यूज़ करें। Then यहाँ पर मैं जेड एम का लिक्विड आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। तो आईलाइनर मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ तो थोड़ी सी थिन रख रही हूँ, ज़्यादा मोटी भी नहीं पतली भी नहीं। और मैं थोड़ी हल्की विंग निकाल रही हूँ क्योंकि मैं फॉल्स आईलैशेस भी लगाने वाली हूँ। अगर आपको विंग लगाना है, अगर आप जैसे कि बिगनर्स हैं तो ये आईलाइनर लगाने की टेक्निक बहुत इजी होने वाली है, क्योंकि बिगनर्स को आईलाइनर लगाने के विंग निकालने में बहुत दिक्कत होती है। Then उसके बाद मैं जेड एम का मस्करा यूज़ कर रही हूँ। स्पेशली ये मस्करा मुझे बहुत पसंद है। तो मैं अपने रियल लैशेस को पहले अच्छे से मस्करा से फिल कर ले रही हूँ। Then उसके बाद थोड़ा सूखने के बाद मैं यहाँ पर फॉल्स आईलैशेस लगाऊंगी। तब तक मैंने फॉल्स आईलैशेस को ग्लू लगाकर छोड़ दिया है ताकि मेरे आईलैशेस अच्छे से लग जाए। तब तक मैं अपने रियल आईलैशेस को मैंने अच्छे से लगा लिया मस्करा। Then उसके बाद अब मैं बात करती हूँ ब्राउन्जर और ब्लश हाइलाइटर का। तो मैं यहाँ पर स्विस ब्यूटी का ये पैलेट ली हूँ और जहाँ मैंने कंटूरिंग किया था जस्ट वहाँ पर मैं पाउडर ब्राउन्जिंग करूँगी ताकि ये थोड़ी सी हाईलाइट हो जाए और जो मैंने लिक्विड कंटूरिंग की थी वो मतलब सेट हो जाए। तो आपको इसी तरीके से लगाना है, पूरे आपको माउथ एरिया तक नहीं लाना है, आपके ऊपर लगाना है। और दूसरी बात है कि आपके हेयर लाइन जो होते हैं ना उसके अंदर तक ले जाकर आपको इस तरीके से लगाना है पाउडर बनाकर। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा एक कट देता है आपका फेस में। तो अगर आपकी फेस बहुत ज़्यादा गोल मटोल है तो फिर आप कंटूरिंग या ब्राउन्जिंग ज़रूर करें। जो लाइन में भी आपको इसी तरीक़ा से लगा लेना है। और गाइस अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उसके बाद फिर आप देख सकते हैं मैंने फोरहेड में भी किया और अपने नोज़ में भी किया है। देख सकते हैं इसके बाद मेरी नोज़ बहुत ज़्यादा शार्प और पतली लगने लगेगी और कंटूरिंग का एक अच्छा सा लुक आ जाएगा आपके फेस में, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपको याद रखिएगा प्रोडक्ट आपको एक ही बार बहुत ज़्यादा ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा थोड़ा करके आपको लेना है, अपने अकॉर्डिंग लाइट और डार्क कर सकते हैं। Then उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लश। तो ब्लश मैं आज थोड़ा डार्क करने वाली हूँ, बहुत ज़्यादा लाइट नहीं करूँगी। तो मैंने थोड़ा ज़्यादा प्रोडक्ट लिया है, लेकिन एक ही बार नहीं लेना है आपको, थोड़ा थोड़ा करके लेना है। तो बस ब्लश लगाना है। और आपको मैंने बताया है कि ब्लश आप जब भी लगाओ तो मुस्कुराते हुए लगाओ और आपको इस तरीके से लगाना है जो आपने ब्राउन्जिंग किया है उसको स्मच करते हुए लगाना है, ताकि आपके फेस में ये ना लगे कि आपने ब्राउन्जर अलग किया है और ब्लश अलग लग रहा है, तो लुक बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड लगेगा। इसी वजह से आप इस तरीके से ब्लश लगाओगे ना स्मच करते हुए, तो आपका जो कंटूरिंग जो भी आपने ब्राउन्जिंग किया है, ब्लश कर रहे हो, तो इससे आपका एक अच्छा सा लुक आता है। ब्लश बहुत ज़रूरी होता है आपका फेस में, ये आपको एक कलर ऐड करता है। तो ब्लश कभी भी स्किप ना करें, ये एक पार्लर मेकअप लुक क्रिएट करके देता है।
तो मैंने आपको लगाना तरीका बताया है। अब बात करते हैं हाईलाइटिंग का। तो ये काफ़ी पिगमेंटेड हाइलाइटर है। यहाँ पर अगर आपके पास अलग से हाइलाइटर है तो वो भी यूज़ कर सकते हो। Like bridge of the nose में आपको लगाना है, फिर माउथ एरिया में लगाना है। तो हाइलाइटर क्या होते हैं ना कि आपका फेस को एक ग्लो प्रोवाइड करती है, एकदम ग्लो सा लगता है, डुई सा लगता है। और आपकी जो फेस है, अगर आप जैसे लाइटिंग वगैरह में जा रहे हो तो आपका फेस बहुत ज़्यादा ग्लो करता है। तो ज़रूर आप हाइलाइटर का यूज़ करें। तो हाइलाइटर को इस तरीके से आपको फोरहेड में लगाना है, मतलब लाइक आपको हाईलाइटिंग एरिया में लगाना है। अगर आपकी फोरहेड बड़ी है तो आप अपने फोरहेड में भी आप अपने लगा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। देन आपको यहाँ पर चीक बोन्स में लगाना है, थोड़ा थोड़ा लेते मतलब लेते हुए आपको लगा लेना है। अगर आप जैसे कि बहुत ज़्यादा हाइलाइटर लगाना पसंद करते हो तो आप ज़्यादा भी लगा सकते हो, लाइट लगाना पसंद करते हो तो आप लाइट भी लगा सकते हो, ये आपके अकॉर्डिंग मतलब है। उसके बाद मैंने छोटा सा पेंसिल ब्रश ली है और अपने ब्राउ बोन एरिया में भी मैंने यूज़ किया, इस तरीके से हाईलाइटिंग किया है जो कि बहुत ही अच्छा लुक देता है, तो आप देख सकते हो। उसके बाद फिर मैं यहाँ पर इनर कॉर्नर में लगा रही हूँ, जैसे कि ये आप वेडिंग मेकअप लुक हो रहा है, जैसे engagement makeup look, bridal makeup look, तो इनर कॉर्नर में हाईलाइटिंग करने का मतलब होता है कि आपकी आइज़ का जो एक कनेक्शन होती है और जो होती है ना, मतलब बहुत अच्छी सी लुक प्रोवाइड करती है। तो सो इस तरीके से आपको इनर कॉर्नर में लगा लेना है। देन अब बात करते हैं लिप लाइनर की। तो यहाँ पर मैं स्विस ब्यूटी का लाइट ब्राउन लिप लाइनर लगा रही हूँ। तो यहाँ पर अगर आप जैसे ब्राइडल मेकअप करते हो तो फिर आप डार्क लिप लाइनर यूज़ कर सकते हो, बट मैं यहाँ पर लाइट यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये एक Engagement Makeup लुक क्रिएट कर रही हूँ, तो जो मुझे ज़्यादा डार्क लिप लाइनर पसंद नहीं है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि अगर आपके पास लिप लाइनर नहीं है तो आपके पास लिपस्टिक है तो पहले आप लिपस्टिक से ना पहले एक लाइन ड्रॉ कर लें, उसके बाद ही आप लिपस्टिक को अप्लाई करें। इससे क्या होगा कि आपको लिप लाइनर की नीड नहीं पड़ेगी और आप डायरेक्ट लिपस्टिक लगाते हो तो फिर फैलने का डर होता है। तो इस तरीक़े से आप ज़रूर अप्लाई करना, ये बहुत ही अच्छी टिप्स है। देन उसके बाद मैं यहाँ पर शुगर का छोटा सा मैंने लिया है मिनी लिपस्टिक और इसका जो शेड है जो है ना, तो ये क्या है कि न्यूड भी है और पीच कलर में है। मुझे बहुत अच्छा लगा और ये मुझे काफ़ी साढ़े तीन सौ में शायद पड़ गया था अफोर्डेबल में। और छोटी सी मैंने ये लिपस्टिक ली और लेकर मैंने अप्लाई की है। ये मेरे ड्रेस के अकॉर्डिंग भी मिल गया और मुझे अगर आप जैसे न्यूड मेकअप लुक कर रहे हो तो भी आप इसे एक कोट में लगाकर आप लगा सकते हो। और इस तरीके से Engagement Makeup लुक में आपको लाइट लिपस्टिक ही चलती है, ज़्यादा डार्क नहीं चलता है।
क्योंकि ब्राइडल में ही डार्क लिपस्टिक अच्छा लगता है। तो सो इस तरीके से मैंने लगाया। Then उसके बाद मैं स्विस ब्यूटी का लिप ग्लोज लगा रही हूँ। अब लिप ग्लोज आप Engagement Makeup कर रहे हो और लिप ग्लोज ना लगाओ तो फिर मेकअप लुक परफेक्ट नहीं लगता, क्योंकि जब भी आप Engagement Makeup लुक करो तो लिप ग्लोज ज़रूर लगाओ, इससे आपका लिप्स ना जो ग्लोसी ग्लोसी लगता है और काफ़ी सुंदर लगता है। तो मैं तो सब सजेस्ट करूँगी कि लिप ग्लोज ज़रूर लगाएं। Then मैंने यहाँ पर फॉल्स आईलैशेस लगा ली है। लगाने के बाद अपने रियल लैशेस और फॉल्स लैशेस को मस्करा से सेट कर रही हूँ ताकि अलग-अलग ना लगे, दोनों इक्वल सा अच्छे से सेट हो जाए। Then last आपको मेकअप फिक्सर से अपने मेकअप को सेट करना है। मैं यहाँ पर Blue Havean का मेकअप फिक्सर यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी मेकअप फिक्सर लें ताकि आपका मेकअप बहुत अच्छे से सेट हो जाए और एक ग्लो प्रोवाइड हो। तो सो गाइज़ ये मेरा फाइनल लुक है। आ, कैसा लगा ये लुक आप ज़रूर मुझे कमेंट में बताइएगा, अपनी राय दीजिएगा। और प्लीज़ इसको आप एक दो बार ज़रूर ट्राई करना, अगर आपको मेकअप बिल्कुल भी नहीं आता है तो आपको आ जाएगी। तो सो इस तरीक़ा से मैंने यहाँ पर सिंपल सा हेयर स्टाइल की है और अपनी ज्वेलरी को पहना है और आउटफिट जो भी है मैंने थोड़ी सी बैंगल्स भी पहनी। तो मुझे बहुत ज़्यादा प्यारा लगा ये लुक। आप अपने मतलब दुपट्टा को भी अपने हिसाब से कैरी कर सकते हो, जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगे अपने दुपट्टा को कैरी कर लो। तो सो आप ये प्यारा सा लुक आप खुद से घर पे ही आप कर सकते हो गाइस, आप ज़रूर ट्राई करना। मैंने तो मुझे ये लुक बहुत ज़्यादा पर्सनली अच्छा लगा, मैं बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी ये लुक क्रिएट करते हुए, क्योंकि मैंने अपने रियल एंगेजमेंट में भी इतना अच्छा इतना प्यारा लुक नहीं देखा था, नहीं की थी, क्योंकि मुझे उस वक्त उतना नॉलेज भी नहीं था, मैंने किसी और से करवाया था ये लुक। तो मुझे स्पेशली बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है ये लुक। आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताना। तो सो इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तब तक के लिए मैं आपको फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। अगर आपको ये लुक पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। बड़ी मेहनत से मैं आपके लिए वीडियो बनाकर लेकर आती हूँ और मुझे तो ये लुक बहुत पसंद आया। आपको कैसा लगा ज़रूर बताना। तो सो वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। अब बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली और भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।